नमस्कार मेरे प्रिय मित्रों, जैसे आप देख रहे हैं कि हम लहसुन के खेत में आज खड़े हैं। बहुत ही अच्छे ढंग का लहसुन यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा है। इसमें कोई नदीन आपको नज़र नहीं आ रहा, ये देखिए। इस खेत में हमने ना ही कोई नदीन नाशक दवाई का इस्तेमाल किया है और ना ही हमने हाथ से इसकी सफ़ाई की है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि लहसुन के खेत में से नदीनों का सफाया कैसे किया जा सकता है। जैसे ही हमने अपने खेत में लहसुन लगाना है, लहसुन लगाने के तुरंत बाद हमें क्या करना है कि ये देखिए, चावल की जो फसल है उसे काटने के बाद जो ये अवशेष उसका बच जाता है, जिसे हम पराली भी कहते हैं, इस पराली को लहसुन लगाने के तुरंत बाद उसके ऊपर घनी मात्रा में डाल देना है और फिर लहसुन को निरंतर खाद और पानी जो है वो देते रहना है। जब लहसुन का पौधा पाँच से सात इंच लंबा हो जाएगा, तब इसे लहसुन के खेत में से बाहर निकाल देना है। आप देखिए कि किस तरह से अच्छे ढंग का लहसुन है जो वो हमारे खेत में खड़ा है। आपको इक्का दुक्का छोड़कर कोई भी नदीन खेत में देखिए कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा है। इस ढंग से हम अपने खेत में से जो नदीनों का सफाया कर सकते हैं और हमारा खर्च भी इस पर कोई नहीं आता है। इसलिए किसान भाइयों, इस ढंग से अपने खेत में लहसुन लगाएँ और नदीनों से राहत पाएँ। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद मित्रों।